रात को सोने से पहले मेरा बताया हुआ ये एक ग्लास रोजाना पीरी जे आपके शरीर की चर्वी बिलकुल मौन की तरह पिगल जाएगी अगर आपको वजन बहुत जादा बड़ा हुआ है या आपका पेट बहुत जादा लटका हुआ है तो मैं आपको इस वीडियो में चालेंज करती हूँ कि 21 डेज में आपको आपके अंदर बहुत जादा विजिबल रिजर्ट दिखना शुरू हो जाएगा इन फाक्ट आपको ही नहीं आपके जानने वालों को भी दिखना लगेगा कि ऐसा आप क्या कर रहे हैं जो आपका वजन इतना तेजी से गिरता जा रहा है अगर आपके पास भी exercise का time नहीं या फिर अभी आपकी delivery हुई है उसके बाद आपका लटका हुआ पेथ है बढ़ता हुआ वजन है या फिर आपको PCOS, PCOD, diabetes या thorate की बिमारी है जिसकी वज़ा से वजन कम करना जैसे नमुम्किन सा हो जाता है और वो हमारी stress का कारण बन जाता है इन सारी problems में या आपकी रुके होई वजन को बहुत अच्छे से कम कर देगा इसके सासद अगर आपका thigh fat बहुत जादा है या आपका back fat बहुत जादा है, bra fat बहुत जादा है या आपके शरील में जहां भी चरबी है उसको ये बहुत नार्च्रल तरीका है जिसका कोई side effect नहीं और इसको बनाना इतना असान है कि आपका time भी बचेगा लेकिन रेमेडी को शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज और clear करना चाहूंगी कि मार्केट में दुनिया जहान की slimming pills available है जो ये दावा करती है कि दो दिन में पतला कर देंगे लेकिन उन slimming pills को खाने के बाद में आपका वजन बढ़ने भी लगता है लेकिन बहुत सारी slimming pills natural भी होती है लेकिन वो महंगी होने के कारण आप उसको effort नहीं कर पाते आज का मेरा ये video देखने के बाद हर व्यक्ति अपने वजन को कम कर सकेगा ये video सिरफ girls के लिए नहीं बलकि boys के लिए भी है तो कोई भी इसको पी कर अपने वजन को नियंदृत कर सकता है इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए नीमू में वाइटमिन C भरपूर मात्रा में होता है जो आपके वड़ते हुए वजन को कंट्रोल करता है आपके metabolism को fast करता है देखे पूरे श चरील में सडने लगती है और सडने के बाद में वो fat के रूप में convert हो जाती है जिससे पूरा दिन आपको आलस आता है तरह तरह की बिमारी आपको घेल लेती है बुडापा समय से पहले आ जाता है और मोटापा तो दिन बर दिन बढ़ता ही जला जाता है ठीक है तो यह आप पर हम नीबू का इस्तमाल उसके छिलके के साथ करेंगे क्योंकि आप चैप नहीं जानते होंगे कि नीबू से जादा उसके छिलके में फायदा होता है आपके पूरे शरीप के लिए तो हम क्या करेंगे एक नीबू लेंगे उसको इस तरीके से छोटे-छोटे slices में कट कर ल वहीं आपके शरीर के लिए बहुत गुनकारी है बलकि मैं आपसे कहूंगी कि आपके शरीर के लिए रामबार नुखे की तरह काम करती है अगर आपके शरी में cholesterol बहुत जादा बढ़ा हुआ है जो आजकल की सबसे जादा घंबीर समस्या हर किसी को face करने पड़े है कि हमारे liver पर fat आजाता है डॉक्टर बोलता है cholesterol बहुत जादा बढ़ गया है आप ये करो आप ये दवाईयां खाओ उसके जगा मैं आपको कहती हूँ कि दवाईयां बंद करकर आप अधरक का इस्तमाल करें अधरक का सेवन करें क्योंकि आपके बड़े होई cholesterol को बहुत अच्छे से नियंत्रित करता है ठीक है बहुत सारे लोगों में आखों के पास cholesterol जमने लगता है फैट आने लगता है तो यह उस cholesterol को भी reduce करेंगा दूसरी सबसे बड़ी problem को solve क्या करता है गर्ल्स को monthly problem होती है ठीक है पीर्ट उनके irregular होते हैं तो यह उनको भी regular करता है और आपको पीर्ट में जो pain होता है उसको भी यह कम करता है दीसरा benefit इसका क्या है यह आपके पार्चन तंत्र को दुरूस करता है बहुत सारी लोगों को खाना खाने के बाद पेट फूलने की समस्या ब्लॉटिंग की, खक्ते डिकारों की, आपचन की ठीक है तो यह उन सारी problems को बहुत अच्छे से reduce करता है और आपके पार्चन तंत्रों को दुरूस करता है जिससे क्या होता, आपका metabolism बहुत fast हो जाता है इसका इतना ही benefit नहीं बल्कि आपके जोडों के दर्द को भी दूर करता है अगर आपको बहुत जादा arthritis की समस्या है जोडों में दर्द, masturbation में सूजन है तो ये उन problem को भी खतम करेगा तो ये सारी problem को दूर करता है और मोटापे को बहुत अशे तरीके से melt करता है आप खुद notice करेंगे कि आज का मेरा ये एक glass आपकी जिंदेकी बदल कर रख देगा आपके अंदर इतना बड़ा change लेकर आएगा कि मैं आपको शायद camera में से बता नहीं सकती कि बस आप इसको लेना शुरू कर दे मेरे कहने पर और फिर देखे अपने अंदर आने वाला जटपड result ठीक है तो यहाँ पर मैंने लिया है आदा इंच अद्रक उसको मैंने इं छोटे टुकडों में कट कर लिया है इस drink को यह मत पूछेगा कि बना कर रख सकते हैं बिल्कुल नहीं रोजाना आपको उसको fresh बनाना है सिरफ 5 मिनट का काम है fresh बनाए और fresh ही इसको पीएं आप इस तरीके से cut करने के बाद आपको एक बरतन लेना है उसमें डालना है आपको 2 glass पानी उसके बाद आप नीबू की slices उसमें add कर दीजे हमने जो अत्रब कट किया था वो भी इसमें add कर दीजे add करने के बाद इसको full sake पर रख दीजे जब पानी उबल उबल कर एक glass रह जाए तब आपने gas का flame बंद कर देना है अब छनी की मदद से आपको इसको एक कांच के glass में छान लेना है छनी का इस्तमाल कर रहे हैं तो ध्यान रखेगा प्लास्टिक की नहीं stainless steel की छनी का इस्तमाल करें क्योंकि प्लास्टिक जो होता है मेंट होता है गरम चीज़ से अब बारी आजाती है इसको कौन सी उमर के लोग पी सकते हैं अगर आपका बच्चा 11 साल का भी है उसका भी बजन बहुत जादा है तो वो same quantity intake कर सकता है या अगर आपकी उमर 60 साल की है तो भी आप इसको ले सकते हैं बॉइज और गर्ल्स भी ले सकते हैं जो लेडीज अपने बच्चे को फीट करवाती हैं या प्रेगनेंट हैं वो इवर डॉक्टर के कंसर्ण करके लें क्योंकि उस ताइम पर हमारे हार्मोन्स चेंज होते हैं जिससे आपको कोई साइड एफेक्ट ना हो वैसे बिलकुल नाच्रल है लेकिन उस ताइम पर हमारी बॉडी में बहुत तरह के चेंज़े आते हैं तो आपको इवर डॉक्टर से कंसर्ण कर लेना चाहिए ठीक है अज जान लेते हैं इसको पीने का सही समय क्या है इसको पीना है आपने रोजाना, खाना खाने के जो रात के आपने खाना खाया, डिनर किया, उसके गंटे बात और सुने से आदा घंटा पहले, जब आप इसको रात को पीएंगे, तो यह आपके शरीब में पूरी रात बहुत अच्छे से काम करेगा, जिससे आप सुलग तो I hope कि आपको मेरा ये भेहतरीन सा वीडियो बेहत पसंद आया होगा तो प्लीज आपसे गुजारिश है इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे आप मुझे इसके साथ सब इंस्ट्राग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं मेरा एकाउंट है और फेस्बुक पे मेरा पेज है को खुशनया लाती रहोंगी आपके जिन्दीकी को खुशनमा बनाती रहोंगी मिलते है नेक्स वीडियो में बाई ठेक केर से हिल्दी लव यू अल